नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel allexamguideguru पर। दोस्तों आप देख रहे हैं फ्री वीडियो। इस वीडियो में आपके लिए एक ही वीडियो में 100 क्वेश्चंस हैं लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर बेस्ड टोटली नए क्वेश्चंस जो हाल ही में प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। इनको पूरा एक देखकर एक बार याद कर लीजिए। अगर आप 2000 gk के क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने पीडीएफ लिंक दे दी है। रोज सुबह मैं 8 बजे से gk की लाइव क्लास लेता हूं चैनल पर, तो आप मुझसे लाइव gk पढ़ने के लिए रोज सुबह जुड़ सकते हैं। फ्री लाइव क्लासेस होती है, आप अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं। तो चलिए अभी हम ये क्वेश्चन शुरू करते हैं। अगले क्वेश्चन पर हम आपसे जो भी जरूरी बात होगी बता देंगे। हिटलर की आत्मकथा का क्या नाम है? तो हिटलर की आत्मकथा का नाम मीन कैम्फ है। अमेरिका के मूल निवासियों को क्या कहा जाता है? तो अमेरिका के मूल निवासी रेड इंडियन कहलाते हैं। अमेरिका को पूर्व स्वतंत्रता कब मिली थी? अमेरिका को पूर्व स्वतंत्रता 1776 में मिली थी। अमेरिका ने दास प्रथा कब प्रतिबंधित की थी? तो अमेरिका ने दास प्रथा 1808 में प्रतिबंधित की थी। आधुनिक फ्रांस का निर्माता किसे कहा जाता है? तो नेपोलियन बोनापार्ट को आधुनिक फ्रांस का निर्माता कहते हैं। आधुनिक रूस का निर्माता किसे कहते हैं? तो स्टालिन को आधुनिक रूस का निर्माता कहा जाता है। इटली का कौन सा नगर पुनर्जागरण का केंद्र था? तो फ्लोरेंस नगर इटली का पुनर्जागरण का केंद्र था। ईसाई धर्म का सर्वाधिक पवित्र प्रतीक क्या है? तो ईसाई धर्म का सर्वाधिक पवित्र प्रतीक चिन्ह है क्रॉस। ईसाई धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो ईसा मसीहा ईसाई धर्म के प्रवर्तक थे। एशिया का मरीच किसे कहते हैं? तो एशिया का मरीच चीन को कहते हैं। कानून की आत्मा की रचना किसने की? तो मॉन्टेस्क्यू ने कानून की आत्मा की रचना की थी। कार्ल मार्क्स कहाँ के निवासी थे? तो कार्ल मार्क्स जनवर-, जर्मनी के निवासी थे। चीन का राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है? तो सन यात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है। चीन की सभ्यता को किस नाम से जाना जाता है? तो पीली नदी घाटी की सभ्यता के नाम से चीन की सभ्यता को जानते हैं। चीन के बॉक्सर आंदोलन का नेता कौन था? तो चीनी के बॉक्सर के आंदोलन का नेता हैंग विंग था। चीनी क्रांति का नेता कौन था? तो सन यात सेन चीनी क्रांति का नेता था। जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता किसे माना जाता है? तो फ्रेडरिक लिस्ट को जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता माना जाता है। जापान को किस नाम से संबोधित किया जाता है? तो पीत आतंक के नाम से जापान को संबोधित किया जाता है। जापान ने रूस को कब हराया था? तो 1905 में जापान ने रूस को हराया था। जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत किसने की? तो मुत्सुहितो ने जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत की। डिवाइन कॉमेडी किसकी रचना है? तो दांते की रचना है डिवाइन कॉमेडी। तुर्की धर्मनिरपेक्ष राज्य कब बना? तो 1924 में तुर्की धर्मनिरपेक्ष राज्य बना। तुर्की में ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रचलन कब प्रारंभ हुआ? तो तुर्की में ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रचलन 26 दिसंबर 1925 को प्रारंभ हुआ। द लास्ट जजमेंट और द फॉल ऑफ मैन किसकी रचना है? तो ये माइकल एंजेलो की रचना है। दुनिया के मजदूर एक हों, ये नारा किसने दिया था? तो कार्ल मार्क्स ने ये नारा दिया था। द्वितीय युद्ध के दौरान जापान के किन नगरों पर अणु बम गिराए गए थे? तो द्वितीय युद्ध के दौरान जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर अणु बम गिराए गए थे, परमाणु बम गिराए गए थे। द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतालीस से 45 के मध्य द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय किसे जाता है? तो रूस को जर्मनी की पराजय का श्रेय जाता है। धर्म सुधार आंदोलन का जनक किसे कहा जाता है? तो मार्टिन लूथर किंग, जो कि जर्मनी से थे, धर्म सुधार आंदोलन का इन्हें जनक कहा जाता है। नाजीवाद का जनक कौन कहलाता है? तो नाजीवाद का जनक हिटलर को कहला, कहा जाता है। नाजीवाद की स्थापना हिटलर ने कब की थी? तो नाजीवाद की स्थापना हिटलर ने 1920 में की थी। नाजीवाद का उदय कहाँ से हुआ था? तो नाजीवाद का उदय जर्मनी से हुआ था। नेपोलियन के पतन का क्या कारण था? तो रूस पर नेपोलियन का आक्रमण करना नेपोलियन के पतन का कारण था। नेपोलियन को बंदी बनाकर कहाँ भेजा गया था? तो हेलेना द्वीप पर नेपोलियन को बंदी बनाकर भेजा गया था। नेपोलियन फ्रांस का सम्राट कब बना था? तो 1804 में नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बना था। पक्की सड़कें बनाने की विधि कहाँ से विकसित हुई? तो स्कॉटलैंड से पक्की सड़कें बनाने की विधि विकसित हुई। पतंग उड़ाने की कला सर्वप्रथम किसने विकसित की? तो चीन ने पतंग उड़ाने की कला सबसे पहले विकसित की थी। पुनर्जागरण का बौद्धिक अर्थ क्या है? तो पुनर्जागरण का बौद्धिक अर्थ है आंदोलन। पुनर्जागरण का मुख्य लक्षण क्या था? तो तार्किकवाद एवं मानववाद पुनर्जागरण का मुख्य लक्षण है। पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? तो पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक जियाटो को माना जाता है। पूर्ण रूप से दास प्रथा का अंत किसने किया? तो अब्राहम लिंकन ने पूर्ण रूप से दास प्रथा का अंत किया। पैगंबर की शिक्षाओं का संग्रह किसमें मिलता है? तो पैगंबर की शिक्षाओं का संग्रह कुरान ग्रंथ में मिलता है। पैगंबर के उत्तराधिकारी को क्या कहा जाता है? तो पैगंबर के उत्तराधिकारी को खलीफा कहा जाता है। पैगंबर साहब को कहाँ दफनाया गया था? तो पैगंबर साहब को मदीना में दफनाया गया था। फासिज्म का उदय कहाँ से हुआ? तो इटली में फासिज्म का उदय हुआ था। फासिज्म का जनक किसे कहा जाता है? तो मुसोलिनी को फासिज्म का जनक कहा जाता है। फासीवाद विचारधारा का संस्थापक कौन था? तो मुसोलिनी फासीवाद विचारधारा का संस्थापक था। फ्रांस की राज्य क्रांति कब हुई? तो 178 ईस्वी में फ्रांस की राज्य क्रांति हुई। फ्रांसीसी क्रांति से पूर्व फ्रांस की कैसी व्यवस्था थी? तो फ्रांसीसी क्रांति से पूर्व फ्रांस में सामंती व्यवस्था थी। फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक किसे माना जाता है? तो सेंट साइमन को फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक माना जाता है।
बोल्शेविक क्रांति कब शुरू हुई थी? तो 1917 में बोल्शेविक क्रांति शुरू हुई थी। मदर किसकी रचना है? तो मैक्सिम गोर्की की रचना है मदर। माइकल एंजेलो कौन था? तो मूर्तिकार और चित्रकार था माइकल एंजेलो। मिस्र के राजा को क्या कहा जाता था? तो मिस्र के राजा को फराओ कहा जाता था। मिस्र के विशालतम पिरामिड का निर्माण किसने करवाया? तो सम्राट खुफरू ने गीजा में मिस्र के विशाल पिरामिड का निर्माण कराया। मेसोपोटामिया के देव मंदिर को क्या कहते हैं? तो मेसोपोटामिया में सभ्यता में देव मंदिर को जिगुरत कहा जाता है। मेसोपोटामिया की सभ्यता कहाँ विकसित हुई? तो मेसोपोटामिया की सभ्यता इराक में विकसित हुई थी। मैग्ना कार्टा क्या था? तो सर्वसाधारण को अधिकारों का घोषणा पत्र प्रस्तुत करना मैग्ना कार्टा था। मोनालिसा किसकी चित्रकार की कृति थी? तो लियोनार्डो दा विंसी की चित्रकार की कृति थी मोनालिसा। यूरोप का मरीज किसे कहते हैं? तो यूरोप का मरीज तुर्की को कहते हैं। यूरोपीय पुनर्जागरण कहाँ शुरू हुआ? तो इटली से यूरोपीय पुनर्जागरण शुरू हुआ था। रूस का अंतिम जार कौन था? तो निकोलस द्वितीय रूस का अंतिम जार था। रूस के शासक को क्या कहा जाता है? तो रूस के शासक को जार कहा जाता है। रूस में नई आर्थिक नीति किसने लागू की थी? तो लेनिन ने 1921 में रूस में नई आर्थिक नीति लागू की थी। रूसी साम्यवाद का जनक किसे माना जाता है? तो प्लेखानेव को रूसी साम्यवाद का जनक माना जाता है। रेशम उद्योग की सर्वप्रथम शुरुआत कहाँ हुई? तो रेशम उद्योग की सर्वप्रथम शुरुआत चीन में हुई। लेटर्स ऑन इंग्लिश किसकी रचना है? वॉल्टेयर की रचना है लेटर्स ऑन इंग्लिश। वाटरलू का युद्ध किन किन के बीच लड़ा गया था? तो नेपोलियन में, नेपोलियन और मिश्र मिश्र राष्ट्रों के बीच में 1815 में नेपोलियन और मिश्र राष्ट्रों के बीच में वाटरलू का युद्ध हुआ था। विश्व में सर्वप्रथम सिक्का और कागजी मुद्रा का प्रचलन कहाँ हुआ? तो चीन में सबसे पहले सिक्का और कागजी मुद्रा का प्रचलन हुआ था। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक कौन था? तो कार्ल मार्क्स वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक था। बोल्शेविक क्रांति का नेता कौन था? तो लेनिन बोल्शेविक क्रांति का नेता था। सबसे पहले धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना कहाँ हुई? तो अमेरिका में सबसे पहले धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना हुई। समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला व्यक्ति कौन था? तो मैगलन समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला व्यक्ति था। सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति कहाँ हुई? तो इंग्लैंड में सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति हुई। सर्वप्रथम राष्ट्रवाद कहाँ विकसित हुआ था? तो फ्रांस में सर्वप्रथम राष्ट्रवाद विकसित हुआ था। शीशे का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ पर हुआ? तो मेसोपोटामिया में शीशे का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था। सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है किसने कहा था? तो वॉल्टेयर ने ये बात कही थी। सौर पंचांग किस देश की देन है? तो मिस्र की देन है सौर पंचांग। हजरत मोहम्मद के बचपन का नाम क्या था? तो अमीन हजरत मोहम्मद के बचपन का नाम था। 24 सितंबर 622 में हजरत मोहम्मद के मक्का से मदीना की यात्रा को किस नाम से जाना जाता है? तो 24 सितंबर 622 में हजरत मोहम्मद के मक्का से मदीना की यात्रा को हिजरी संवत या मुस्लिम संवत के नाम से जानते हैं।
किसको स्वामी विवेकानंद ने शेरनी, रविंद्रनाथ टैगोर ने लोकमाता और अरविंद घोष ने अग्निशिखा कहा था? तो मार्गरेट नोबल, सिस्टर निवेदिता को इन सभी ने ये उपाधियां दी थी। विभाजन करो और जाओ, डिवाइड एंड क्विट का नारा किसने दिया? तो मुस्लिम लीग ने 1943 के कराची अधिवेशन में यह नारा दिया था। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो आचार्य जे बी कृपलानी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अल्पमत की प्रतिनिधि किसने कहा था? तो लॉर्ड डफरिन तत्कालिक वायसराय ने कहा था। यह किस अंग्रेज को हर्मिट ऑफ शिमला जैसी आदर सूचक संज्ञा की दी गई थी? तो शिमला का सन्यासी हर्मिट ऑफ शिमला कांग्रेस संस्थापक ए ओ ह्यूम को कहा गया। पहले ब्रिटिश सम्राट जो भारत यात्रा पर आए उनका नाम जॉर्ज पंचम था। भारत को सत्ता प्राप्ति के समय इंग्लैंड में क्लाइमेट एटली के नेतृत्व में किस राजनीतिक दल की सत्तारूढ़ सरकार थी? तो लेबर पार्टी की सरकार थी। ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के लिए कूका आंदोलन कहाँ हुआ था? तो पंजाब में हुआ था। 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत कांग्रेस के किस स्थान पर आयोजित हुई थी? तो 1919 में खिलाफत कांग्रेस, अखिल भारतीय खिलाफत कांग्रेस दिल्ली में आयोजित हुई थी। मैक्सवेल ब्रूमफील्ड जांच समिति किस सत्याग्रह से संबंधित है? तो बारदोली सत्याग्रह से संबंधित है। केसरी समाचार पत्र का संपादक कौन है? तो बाल गंगाधर तिलक जी हैं। केशव चंद्र सेन ने किस संगठन की स्थापना की थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना से जुड़े हुए हैं। आजाद हिंद फौज के किन किन नेताओं पर लाल किले में मुकदमा चला? तो शाहनवाज खान, गुरदयाल सिंह ढिल्लो और प्रेम सहगल पर मुकदमा चला था। रॉयल इंडियन नेवी ने कब विद्रोह किया था? तो फरवरी 1946 में। शिमला सम्मेलन किस वायसराय के कार्यकाल में आयोजित हुआ? तो लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल में। भारत विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो आचार्य जे बी कृपलानी थे। किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक अलग राष्ट्र पाकिस्तान का संकल्प स्वीकार किया? तो 1940 में। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। बंगाल विभाजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में हुआ था। अभिनव भारत क्या था? तो अभिनव भारत एक क्रांतिकारी संगठन था, देश के लिए, देश हित में काम करने वाला अतिवादी क्रांतिकारी संगठन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। तो दोस्तों ये था आपका 100 क्वेश्चन का सीरीज। आगे की सीरीज आपकी नेक्स्ट सेशन में जारी रहेगी। अगर आप नेक्स्ट सेशन भी कवर करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। रोज सुबह 8 बजे से चैनल पर लाइव gk क्लास होती है, आप रोज मुझसे फ्री लाइव पढ़ सकते हैं। वीडियो अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 2000 क्वेश्चन का gk का पीडीएफ में दे दे रहा हूं, उसको ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें, जहां भी रहें जबरदस्त रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।